रक्षा प्रणाली यात्रा विक्सित की गई है प्रणाली के तहट परिक्षा प्रणाली शुरू करने को प्रस्तावत किया गया है जो अलग-अलग संस्थाए काम करें भरती के लिए अब इनके विलेप को प्रस्तावित किया गया है सरकार के ओर से कुछ ऐसे आपरादियों के नाम सामने आये हैं जिन से देश को नुक्सान हुआ है और ऐसे लोगों की संपती जब्द करने के लिए सरकार कानून में संशोधन लाने की सोच रही है तब तक जब तक वो कानून के तहट ना आ जाए पारदर्शी सासन के लिए सरकार प्रतिवद्धिता बनाए रखेगी महात्मा गांदी की एक सोपचासवी जैनती मनाने के लिए हर संभव कदम उठाए जाएंगे और इसके लिए कुछ चस्तरी समिटी भी बनाई जा रही है चंपारण सत्याग्दा के शताबदी वर्ष के मौके पर इसे उत्सो के रूप में भी सरकार मनाएगी और गुजरात सरकार को इसके लिए मदद पहुचाए जाएगी सावर्मती आश्रम में ये समारों होगा 21.47 लाग करोड का कुल विया ही रखा गया इस बजट में 21.47 लाग करोड अब पूरा ध्यान राजस्वर पुझी वियाई पर है पुझी वियाई में 25.4 प्रतिशत की बढ़ोतरी हुई है पर इसके गुनात्मक परणाम मी दिखेंगे करोड करोड इस्ट र्रॉपीश्ट लॉपीर अईने ट्री सोंट सेटों स्विया प्रत्मक ट्राइशस्ट कैनष्ट इस ओंडी प्रत्मक ट्रीन रॉपीर्ट में रक्षा पुन्जी के लिए 86,000 करोड सरकार ने प्रस्तावत किया है पेंशनरों को छोड़ का अर ग्यानिक मंत्रालियों का आवंतन बढ़ा कर 33,000 करोर से जयादा कंटी आ गया है जिसमें सिफारिश की गई है समिती ने 2023 तक सामने सरकार के लिए साथ प्रतिशत सकल घरिलू उत्पाद पर रिंड के लिए समर्थन दिया है गन्यवान की ए Crangal का लिए सब्सक्राइशन पैड टेक लिए रॉटिवरो ट्क सामने साथ को खेंड पाइशन है प्रप्रिश सान अजरी तो सल्टार्टि सान वोग्यानी प्रश नू करantu टूर्ज समय love is a strong case now to in both this escape clause i am refraining from doing soon the first the committee will be carefully examine and appropriate decision taken duos nevertheless I take note of the fiscal deficit roadmap of three percent recommended by the मते पूरिफीर चाह्रों कि थैन जाने पूरिब कर एप्झार तके हम एक आथ कोश़ नाज अधितल टोरिये वन फेवगिशनanche सब्सक्षबर इंग रखेशीज अप्रिश्य 2017-2018 at 3.2% of the GDP and remain committed and remain committed to achieve 3% in the following year. With this gradual approach, 2016-2017 के लिए गाजकोशे घाटा तीन दश्मनों दो प्रतिशत रखा गया है. राजकोशे घाटा दो दश्मनों तीन प्रतिशत के अनुमान में दो दश्मनों एक प्रतिशत कम हो गया है. अब मैं कर प्रस्ताव प्रस्तोत करने जा रहा है. कर शकल घरिलू उत्पाद बेहत कम है भारत का. वित्तमंत्री कुछ आकणे रख रहे हैं. और संगठित क्षेतर के रोजगार में लगे चार दश्मनों दो करोड लोगों की तुलना में प्राप्त आए के सम्मन्द में जो विवरन प्रस्तूत किया जा रहा है. उनसे सिर्फ एक दश्मनों साथ चार करोड रुपए आए होती है. व्यक्तिगत उद्यमों और फर्मों की संग्या पांच दश्मनों चे करोड रुपए छे करोड थी लेकिन आए इनसे सिर्फ एक दश्मनों आठ करोड रुपए ही है. भारत में 30 मार्ज 2014 तक पंजिकरित 13.94 प्रतिशत नई कमपनियों में से 5.97 लाख कमपनियों ने निधारन वर्ष 2016-17 के लिए अपनी विवरन जो प्रस्तूत की है. और ऐसे 9.97 लाख कमपनियों में से 5.00 लाख कमपनियों जो विवरन तस्तूत की है. उसमें से कुछ कमपनियों ने कर पुर्व लाख एक करोर रुपए दर्शाय हैं. 28,666 कमपनियों ने 10 करोर ही अपनी आए दर्शाय है और 5,000 कमपनियों ने अपनी आए 10 करोर से ज्यादा दर्शाय है. पॉने 4 करोर लोग ऐसे हैं जो कह रहे हैं कि उनकी आए 10,5 लाख रुपए से कम है. एक दश्मेला 9 करोर लोग 10,5 लाख के बीच अपनी आए दर्शाय आते हैं और 52,00 वेक्ति ऐसे हैं जो 10,00 लाख से ज़्यादा अपनी आए बताते हैं. और सिर्फ 24,00 लाख लोग ऐसे हैं जो 10,00 लाख से उपर 24,00 लाख से उपर अपनी आए दर्शाय आते हैं. पांच लाख अपनी आए ऐसे लोग जो 5,00 लाख से उपर अपनी आए बताते हैं उसमें से 56,00 लाख लोगों में से 56,00 लाख ऐसे हैं जो सरकारी कर्णचारी हैं. पूरे देश में 50,00 लाख से अधिक आए दर्शायने वाले लोगों की संख्या 1,7,00 लाख ही हैं. और सिर्फ पिछले पांच सालों में धाई करोड से ज़्यादा धाई करोड कारे बेची जा चुकी हैं. परेटन के लिए विदेश जाने वाले भारतिय नागरिकों की संख्या 2,00 करोड के आसपास हैं. और ये आकड़े इस निश्कस पर पहुँचाते हैं कि हमारा समाज कर अनुपालन नहीं करने वाला समाज है. जब लोग बहुत ज़्यादा लोग कर चोरी करने लगते हैं तब इमानदार लोगों पर उनके कर का बोज पढ़ने लगता है. नोट बंदी के बाद लोगों के द्वारा पुरानी मुद्रा में जमा की गई राशी का विशलेशन भी कुछ ऐसा ही इशारा करता है. पांच नॉमबर से 30 दिसंबर 2016 की अवधी के दौरान लगबग 1.09 करोर रुपे खाते में जमा किये गए. तीन करोर लोगों ने 80 लाक से उपर की राशी जमा कराई अपने खाते में. नोट पन्दी के दौरा. अत्रवस्था से काला धन को बाहर निकालना सरकार की प्राश्मिक्ताओं में से एक है. कर प्रिशासन को और उप्युक्त बनाने और देश को कर आधार का वस्तार करने के लिए सरकार प्रतिबद है. नई दुनिया है, नया दौर है, नई है उमंग. कुछ थे पहले के तरीके, तो कुछ है आज के रंगधंग. रोशनी आके अधेरों से जो टकराई है, काले धन को भी बदलना पड़ा आज अपना रंग. अवार प्रतिबद दौरी के रंग, अजिया है. आप यह नहींता है, काले इन दौरी के लिए दौरी के लिए, काले है. प्रतिफन दौरी के रंगधंगे, तो नहींता है, ए है. 11.38 गर लागट थी 15.38 एकिर भी तरबागत तक बढ़ गया 16-17 के अनुसार और यह माना जा रहा है कि इस साल भी 17 प्रतिशा पिसमें विद्धी देखी जाएगी 4.8% मैंडम यह दिमानाइटाइज निशन का भी असर है कि पर्सनल इंकम टैक्स लोगों को जादा डिस्क्लोज करना पड़ रहा है 34.8% इंप्रीज इस देख के ट्याज में अभी नहींपा मैंडम स्पीकर, the trust of my tax proposal in this budget is to stimulate growth, relief to the middle class, affordable housing, curb black money, promote digital economy, digital अर्थ मिवस्ता को बढ़ावा देने और भिष्टाचार खत्म करने कालाधन को खत्म करने के लिए कर प्रावधान किये गए हैं, सस्ते आवास और रियल स्टेट को बढ़ावा देने के उपर भी पिछले साल बजट प्रस्ताओं में आयका छूट की घोशना की गई थी, प्रिक्रिया बहुत अच्छी रही लेकिन इस साल इसे और आकशक बनाने के लिए कुछ परिवर्थन किये गए हैं, आकशी कार्पेट आरिया आप थार्टी न शिक्स्टी पर्श्ती स्क्वार मेटर इसे थीस पर्सेंट की साइज भढ जाता है, एफॉर्डबल हाुसिंग का, also the 30 square meter will apply only in case of municipal metropolitan cities while the rest of the country including the peripheral areas of metros limit of 60 square kilometers will apply in order to be eligible the scheme 60 square meter i'm sorry i stand corrected 50 meters will apply in order to be eligible the scheme was to be completed in three years after commencement i now propose to extend it to five years at present the houses which are unoccupied after getting a completion certificate are subject to tax at a notional rental income for builders for whom constructed buildings are stock in trade i propose to apply this rule only after one year at the end of the year when the completion certificate is received so that they can get some breathing time for liquidating their inventory we also propose to make a number of changes in the capital gain tax provision builders के investment को लेकर सरकात लेकर ने कुछ संशोधन किये हैं इस बजट से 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 संपत्ती विकासेतु पुन्जिगत लाब कर अदा करने लिए पुन्जिगत लाब कर अदा करने के लिए सरकार पाधित करेगी ऐसे लोगों को जो अपनी अचल आय छिपा रहें नए भूमी अदिग्रण कानून के तहत काम किया जा रहा है विदेशी वाने जी कुधारों और सरकारी प्रती भूतियों में विदेशी कमपनियों के द्वारा उतपादित त्याज पर पांच प्रतीशत रियायत सरकार ने प्रतावत की है दो हुजार तीस जून दो हुजार बीस तक इसे बढ़ा दिया गया है सरकार ने पिछले साल कुछ श्याटों के साथ स्टार्ट अप को आई का रियायत दी थी और इसमें 51 फीज़ धारत होने की एहरता को खत्म कर दिया गया है मैट समाप करने की मांग उठ रही थी पर 14 2017 से इसकी शुरुवात कर दी जाएगी सरकार एक साथ मैट खत नहीं करेगी लेकिन धीरे धीरे छूट देती रहेगी पिछले बजट में घोश्टा होई थी कॉर्परेट पर टैक्स कॉर्पर आई पर टैक्स बढ़ानी के लिए कि उनको cuidado आए पर आएग ड़े एक साथ मा करे एक सक्षाब्य को ग्रपर टैक्स का उच्मापना पर टैक्स बड़ाइए मध्यम और लगू उद्योगों में उद्योगों को टैक्स रियायत की बात किया रहे हैं विक्तमंत्री जिससे लोगों को ज्यादा से ज्यादा रोजकार बिल सके MSME कमपणियों को और वहवारिक बनाने के लिए सरकार प्रतिवद है और उन्हे प्रत्साहित करने के लिए और 50 करोर उपय का वार्शित कारूबार करने वाली कमपणियों के आएकर को घटा कर 25% करने का प्रस्ताव किया गया है 50 करोर जिनका टर्नुवर है उनगे टैक्स को 5% घटा कर 25% कर दिया गया और ऐसे 6.49 लाख कमपनिया हैं और 96% कमपनिया निम्न कराधान का फाइडा उठा पाएंगे और ये MSME को और अधिक प्रतिस्पर्दी बनाएगा और इसके लिए 7200 करूर रुपे का दबाव बढ़ेगा सरकार पर रुन ऑर इसके लिए और ग्लूरिध को States पेट्रो रसायन के शेत्र में स्टॉप के इस्तमाल के लिए भी कर्मे रियायत दी गई है सीमा शुल्क और उत्पाज शुल्क में परिवर्तन किया गया है हम डिजिटल अर्थ विवस्था को बढ़ावा दे रहें दो करोड रुपए की बिक्री करने वाले वियापारियों के लिए कुल बिक्री का आठ प्रतिशत वर्तमान में उनका आए माना जाता है लेकिन सरकार ने डिजिटल एकॉनमी की तहट इसे 6 प्रतिशत मानने का प्रावधान किया है दस हजार पूंजी वियाए की सीमा की गई है और काले धन के लिए गठी तेसाइटी ने सुझाद दिया है कि 3 लाख से उपर की कोई भी लेंदेन करनी की अनुमती नहीं दी जानी चाहिए और सरकार ने ये प्रस्ताव स्विकार करने का फैसला किया है क्यानी तीन लाख से उपर लेंदेन नहीं हो सकता और इसके लिए कुछ आयकर में संशोधन किया गया है मैं कैशलेस लेंदेन को पढ़ावा देने के लिए POS, कार्ड रिडर, माइक्रो अटीम, फिंगर प्रिंट रिडर इन चीजों पर से उत्पाद शुर्ख अटा लिया गया है कैशलेस एकोनॉमी के लिए और इनके कल पुर्जों के निर्मान पर भी कर में छूट दी गई है उत्पाद शुल घटा लिया गया है अब आजने ते गलों की बात हो रही है जाजने तिक डलों के वित्त पोशन पर बोल रहे हैं वित्त मंत्री अट्प्रॉज प्रफ बेले प्रशत प्रश्त प्रश्त कर अच्ज़ आज़िड प्रश्त स्ट्रीड में पाल स्ट्ट्टि पहले राजनितिक दलों को मिलने वाले चंदे में दाता और प्रदाता दोनों की सूचियां गुपत रखी जाती थी राजनितिक पार्टी आपनी अधिकान श्रुधी अग्याद चंदे के जरिये हासल करती है और राजनितिक वित्व पोशन प्रणाली दुरुस्त के जाने की जरूरत है जिससे वित्य पार्दरशीता आ सके दिर्वाचन आयो के द्वारा दिये गए सुझाव के तहट एक राजनितिक पार्टी एक वियक्ति से के दो हजार रुपए चंदे के तौर पर प्राप्ट कर सकती है क्या शेयर डिजिटल माध्यम के जरिये राजनितिक दल चंदा प्राप्ट कर सकती है सकती है चेक या डिजिटल माध्यम से कर दूपए च्छिटल माध्यम के जरिए घर यहां के थो प्राप्ट करना कि या खुएंट तो एक श्रीटल माध्यम से कर दी ऐसे स्थीप भी एक प्राप्ट कर दो विएसंदिया अन्या ट्रीटल फॉजिटल पुएंपादाश्या से